क्यों हनुमान जी को अपनी शक्तियां भूल जाने का श्राप मिला? रामायन और अन्य पौरानिक कथाओं के मुताबिक हनुमान जी एक अत्यंत शक्तिशाली और अध्भुत शम्ताओं वाले देवता हैं. लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब वे अपनी इन शक्तियों को भूल गए थे. ऐसा एक श्राप की वजह से हुआ था. जब हनुमान जी छोटे थे, तो वे अत्यधिक चंचल और उर्जा से भरपूर थे. वे तपस्वी भिक्षूओं को सताते थे. बगीचे को तहसन हस कर देते थे. उन्होंने तपस्यारत मुनियों को भी अपनी शरार्तों से परिशान कर दिया था यहां तक कि एक बार उन्होंने सूर्य देव को भी अपने मुख में फल समझ कर रख लिया था. रिशी मुनियों ने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की हनुमान जी के माता पिता ने ऐसा न करने को कहा लेकिन हनुमान जी ने किसी की बात नहीं मानी इसी क्रम में एक बार अंगिरा और भेगुवंश के मुनियों ने उन्हें कुपित होकर श्राप दिया कि वे अपनी शक्तिया भूल जाएंगे उन्हें अपने बल का आभास्त होगा जब कोई याद दिलाएगा रामायन के अनुसार जब हनुमानजी रावन की लंका में सीता माता की खोज कर रहे थे तब उन्हें अपनी शक्तियों का स्मरण नहीं था रावन के पुत्र मेघनाद ने हनुमानजी को शक्तिहीं बना दिया था तब जामवंत ने हनुमान जी को उनकी शक्तियों की याद दिलाई जामवंत ने हनुमान जी को बताया कि वे सूर्य देव के पुत्र हैं और उनमें अध्धुत शक्तियां हैं जामबंत की प्रेणा से हनुमान जी को अपनी शक्तियों का स्मरण हुआ और उन्होंने रावन पर विजय प्राप्त की